Hello friends, class twelfth IP में आज हम लोग बात करेंगे अपने फर्स्ट चैप्टर को लेकर के। इस चैप्टर में हम लोग बात करें दोस्तों यहाँ डेटा फ्रेम को लेकर के। दोस्तों जो हम लोग अपना एक डेटा फ्रेम बना चुके हैं, अगर हमको रिक्वायरमेंट हो कि अब उसके बाद में यानी कि लास्ट में हम लोग चाहते हैं एक और कॉलम ऐड करना, तो दोस्तों हम लोग कर सकते हैं। एक से ज़्यादा कॉलम ऐड करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम चाहते हैं कि उसके अंदर एक रो ऐड करनी है लास्ट में, हम वो भी कर सकते हैं। बीच में भी करना चाहे तो कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपको एक से ज़्यादा रो ऐड करनी है तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर अगर हमारी रिक्वायरमेंट रहती है कि हम किसी पर्टिकुलर कॉलम या रो को डिलीट करें तो वो भी कर सकते हैं। अगर हम चाहते हैं दोस्तों इंडेक्सेस को थोड़ा चेंज करना तो हम लोग यहाँ पर वो भी कर सकते हैं, रीनेमिंग कर सकते हैं, अपने कॉलम्स को करना है तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे काम हो सकते हैं जो हम लोग कर सकते हैं अपने डेटा फ्रेम के पर्टिकुलर रो और कॉलम पे। तो हम लोग ये डिस्कस करेंगे Adding, मॉडिफाइंग, डिलीटिंग और Renaming Columns एंड रोज। ठीक है, तो एक एक करके इन सभी टॉपिक्स को डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें तो हमारे पास में जो डेटा फ्रेम हम लोग बना चुके हैं उस डेटा फ्रेम के अंदर दोस्तों मैं चाहता हूं कि आ, कुछ ऐड करना है मुझे कोई कॉलम। तो पहला जो टॉपिक है अपने पास वो क्या है यहाँ पर, Modifying Column या फिर Adding. तो आप ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, मॉडिफाई करना चाहें तो मॉडिफाई भी कर सकते हैं। इसमें आपके पास अलग अलग ऑप्शंस हैं, जैसे some values for all rows, जैसे कि मेरे पास ये कॉलम ऐड कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर फाइव ऐड हो जाए, ऐसे इसमें भी फाइव ऐड हो जाए, इसमें भी फाइव ऐड हो जाए, तो दोस्तों हम लोग कर सकते हैं। अगर हम चाहते हैं कि अलग अलग रोज के लिए उस कॉलम में हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज हो तो हम वो भी कर सकते हैं, जैसे इसमें सेवन हो जाए, इसमें एट हो जाए, इसमें नाइन हो जाए, तो वो भी हम कर सकते हैं। आप यहाँ पर दोस्तों कुछ और तरीके भी, जैसे आप at को यूज कर सकते हैं, आप iloc को यूज कर सकते हैं, साथ में आप असाइन फंक्शन को भी यहाँ पर यूज कर, कर सकते हैं। इनको एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक एग्जाम्पल है जिसमें मैं आपको सारी चीजें बता चुका हूँ, लेकिन इसको हम लोग एक बार पहले प्रैक्टिकली करते हैं समझ समझ के। देखिए मैं यहाँ पर अपना एक पाइथन एक बार शुरू कर देता हूँ। पाइथन में मैं अपना एक डेटा फ्रेम बना लेता हूँ। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, पहले तो एक नई फाइल बना देता हूँ और उसको मैं यहाँ पर जाकर के सेव कर देता हूँ और सेव कर देता हूँ, इसका नाम रख देता हूँ मैं सपोज की डेमो। ठीक है, अब इसमें मुझे कुछ काम करना है, तो क्या काम करेंगे दोस्तों, सबसे पहले जाके लिख दूंगा यहाँ पर इंपोर्ट Pandas एज पीडी। ठीक है, इस तरीके से हमने Pandas का नाम रख दिया यहाँ पर पीडी। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, एक डेटा फ्रेम बनाना है, तो मैं लिख देता हूँ डेटा इक्वल्स टू और यहाँ पर मैं पास कर दूंगा सपोज एक डिक्शनरी। ठीक है, अब उसके बाद क्या लिख देंगे हम लोग, सपोज df एक वेरिएबल है जिसमें मैं क्या लिख दूंगा pd डॉट डेटा फ्रेम। ठीक है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जाकर के इसमें जाकर लिख दूंगा डेटा फ्रेम और दोस्तों इस डेटा फ्रेम के अंदर मैं पास कर दूंगा मेरा डेटा जो मैं यहाँ अभी इस पे डालने वाला हूँ। इसके बाद में मैं जाके यहाँ पे क्या कर देता हूँ, सिंपल सा प्रिंट कर देता हूँ अपने df को, जो भी मेरा डेटा है वो आ जाएगा। फिलहाल दोस्तों अभी हमारे पास कोई डेटा नहीं है तो एक एम्प्टी डेटा फ्रेम बन जाएगा। अगर हम इसमें कुछ डेटा डालना चाहते हैं तो हम वो भी यहाँ पर कर सकते हैं। क्या करना है दोस्तों, जैसे हम लोग यहाँ पर दो कॉलम ले रहे हैं, एक ए और एक बी। ठीक है, तो मैं यहाँ पर जाके लिख देता हूँ सपोज ए इस तरीके से, और यहाँ पर मैं इसके अंदर कुछ वैल्यू पास कर दूंगा, साथ साथ में मैं पास कर देता हूँ बी, और इसमें भी एक लिस्ट मैं पास कर देता हूँ। जैसे दोस्तों इसमें लिख देता हूँ वन टू और थ्री, तीन रोज यहाँ पर ले लेता हूँ, और बी वाले कॉलम में जाकर लिख देता हूँ सपोज कि फोर फाइव और सिक्स, ठीक है। अब डेटा को हम लोग देखना चाहते हैं, सेव कर देता हूँ, रन कर देता हूँ, आप देखेंगे हमारा डेटा यहाँ पर आ चुका होगा। दो कॉलम होंगे हमारे पास, एक है ए एक है बी। अगर आप चाहें तो दोस्तों इसका इंडेक्स भी बदल सकते हैं। तो इंडेक्स के लिए हम लोग क्या कर लेते हैं, जाकर के सिंपल सा इंडेक्स इक्वल्स टू और यहाँ पर हम लोग पास कर सकते हैं, जैसे कि ए कर देता हूं मैं आर वन, ठीक है। इसी टाइप से मैं एक और लेता हूँ are to suppose, और इसी टाइप से मैं लेता हूँ आर थ्री. इस तरीके से हम लोग इसके अंदर वैल्यू पास कर सकते हैं। मैं सेव कर लेता हूँ, एक बार रन करता हूँ, देखेंगे यहाँ हमारी रो का जो नाम है वो R one, R two, R three इस तरीके से चलता जा रहा है। खैर हम लोग यहाँ अभी इंटरेस्टेड नहीं है अपने इंडेक्स पे, तो मैं सिंपल से अपने डेटा के ऊपर काम कर रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर मैं ए और बी तो बना चुका हूँ। अब मुझे इसके अंदर क्या करना है, एक और कॉलम ऐड करना है जो कि आपका सी बन जाए। तो देखिए अभी इसके अंदर दो कॉलम है, एक ए एक बी, जैसे one two three four five six. Suppose मैं एक और बनाना चाहता हूँ जिसके अंदर सब में सेवन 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 आ जाए, तो वो कैसे करेंगे दोस्तों, इसके लिए हमारे पास यहाँ पर एक तरीका है, हम लोग लिख देंगे डी एफ ऑफ सी, ठीक है। अगर सी ऐड होता तो दोस्तों वो मॉडिफाई हो जाता, लेकिन अगर मॉडिफाई उसमें नहीं है तो फिर ये ऐड कर देगा। मैं इसमें जाके क्या लिख दूंगा, डी एफ ऑफ सी, इस तरीके से मुझे मेंशन करना पड़ेगा सी, और सी की जो वैल्यू है दोस्तों मैं कर देता हूँ सपोज कि सेवन। अगर मैं इसके बाद फिर से प्रिंट करता हूँ, मैं जाकर क्या लिख देता हूँ डी एफ, तो आप देखेंगे कि इस बार जो आपका कॉलम नंबर सी है, ठीक है, वो यहाँ ऐड हो चुका है। तो पहले हमने ए और बी रखा था, लेकिन अगर आप देखेंगे तो अभी सी है और इन सभी की वैल्यू सेम है, मतलब तीनों के अंदर रो के अंदर क्या हमने डाला है सेवन सेवन सेवन। लेकिन अगर दोस्तों हम चाहते हैं एक डिफरेंट टाइप के वैल्यूज लेना तो हम वो भी कर सकते हैं। जैसे मैं लिख देता हूँ डी एफ, ठीक है, और इसके अंदर आप जो भी कॉलम लेना चाहते हैं आप वो भी यहाँ मेंशन कर सकते हैं। तो मैं लिख देता हूँ suppose D, D equals to दोस्तों एक लिस्ट बना करके हम लोग लिखना चाह रहे हैं, जैसे एट नाइन और टेन, ठीक है। अगर हम इसको प्रिंट करके देखेंगे तो इस बार हमारा एक और कॉलम इसमें ऐड हो चुका है जो कि है डी, जिसमें वैल्यू है हमारे पास एट नाइन और टेन। इसका मतलब है कि हम एक इस तरीके से भी कर सकते हैं कि सभी के अंदर एक ही वैल्यू आ जाए, और हम ऐसा भी कर सकते हैं कि सभी में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की वैल्यूज आए। तो हम लोग अभी यहाँ पर यही देख रहे थे, क्या बताया था मैंने आपको कि सेम वैल्यूज भी हो सकती है और डिफरेंट टाइप की वैल्यूज भी हो सकती है। अब हम लोग यहाँ बात करेंगे at, loc और असाइन को लेकर के। तो at का मतलब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर आप एक और अगर कॉलम ऐड करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, लिखेंगे df डॉट at, ठीक है। तो ऐड करके आप यहाँ पर पास कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम लोग loc और असाइन को भी देखेंगे। अब ये जो at है दोस्तों df डॉट at, इसके अंदर हमको बताना है जाकर के सिंपल सा एक तो कॉलन और उसके बाद हम लोग यहाँ पर लगा देंगे कॉमा। ये जो होते हैं दोस्तों वो होते हैं आपके पास रो को लेकर के, और उसके बाद कॉमा के बाद हम लोग लिखते हैं यहाँ पर अपना कॉलम, जैसे कि मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ ई, ठीक है। और इसकी जो वैल्यू है वो क्या रहेगी दोस्तों, वो भी हम लोग मेंशन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर जाकर के लिख देता हूँ 11, 12 और 13। इसको फिर से सेव करके दोस्तों अगर हम लोग रन करें तो आप देखेंगे इसके अंदर एक और कॉलम ऐड हो चुका है 11, 12 और 13। इसी तरीके से अगर हम चाहते हैं तो हमारे पास एक और तरीका है, वो है हमारे पास यहाँ पर loc। loc का मतलब क्या होता है, लोकेशन। तो आप ये बता सकते हैं सबसे लास्ट में आपको जाकर के, यानी कि सारे रोज में आपको डेटा चाहिए और जो आपको कॉलम का नाम चाहिए, ई के बाद सपोज मैं लेता हूँ एफ, तो आप देखेंगे यहाँ पर सब कुछ सेम टू सेम है, बस हमने कॉलम चेंज किया है और हम यहाँ पर वैल्यूज बदल देते हैं। जैसे कि सपोज मैं कर देता हूँ 21, इसको कर देता हूँ 22 और इसको कर देता हूँ 23। सेव करके रन करेंगे तो आप देखेंगे इसमें हमारे पास एफ भी आ चुका है, एक और कॉलम हमने ऐड कर दिया है। इसी तरीके से दोस्तों एक और ऑप्शन है आपके पास, वो है आपके पास असाइन। तो आपको क्या लिखना होता है, आप लिखते हैं D F equals to D F dot assign, ठीक है। आप लिख देंगे असाइन और असाइन में आप अपना कॉलम और उसकी वैल्यू पास कर देते हैं। जैसे दोस्तों मैं इसमें जाके लिख देता हूँ, मुझे चाहिए जी इक्वल्स टू और लिस्ट, सपोज तीन वैल्यू इसमें भी है 31, 32 और 33। तो इस तरीके से हमने इसमें वैल्यू लिख दी। आप देखेंगे क्या लिखेंगे, जी इक्वल्स टू एक लिस्ट है और उसमें आप कुछ वैल्यू पास कर देंगे। फंक्शन का नाम है assign. D F equals to D F dot assign का मतलब है कि अभी जो हमारा डी एफ है उसके अंदर ऐड होके वापस डी एफ के अंदर आ जाए, ठीक है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर in place equals to true भी लिख सकते हैं, जो मैं आपको भी आगे भी बताता हूँ। तो दोस्तों ये हमने लिख दिया है सिंपल सा, इसको हम सेव करते हैं, रन करेंगे, आप देखेंगे इस बार जी भी आ चुका है। तो दोस्तों हमने पहले क्या करा, ए और बी डाला, फिर हमने सी लिया सबकी एक जैसी वैल्यू, फिर हमने डी डाल दिया, फिर हमने यहाँ पर अलग अलग तरीके देखे, जैसे कि हमने एक देखा at के थ्रू, एक हमने देख लिया loc के थ्रू और एक हमने देख लिया है असाइन के थ्रू। आई थिंक ये आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम कर सकते हैं। तो आप चाहें तो एक बार इसको प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, अगर प्रैक्टिकली खुद करके देखेंगे तो एक कॉन्फिडेंस आपका डेवलप होता है। इसी तरीके से अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास है कि अगर हम चाहें तो एक रो को भी ऐड कर सकते हैं लास्ट में। अभी हमने तीन रो ली है, कॉलम तो मैंने आपको बता दिए। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर रो को यहाँ पर ऐड करने वाले हैं। एक छोटी सी चीज और बता देता हूँ दोस्तों, जैसे कि मैंने यहाँ पर जाकर के जो आपने देखा होगा सी, इसको एक बार मैं वापस रन करता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पर सी की वैल्यू है यहाँ पर seven seven seven. By the way अगर मैंने एफ की जगह यहाँ सी लिख दिया होता कहीं पर भी, चाहे ई में चाहे जी में, तो जो पहले से आपका सी है अब वो मॉडिफाई हो जाएगा, अब ये ऐड नहीं होगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगर पहले से हमारे पास वो कॉलम है तब तो क्या हो जाएगा, उसके अंदर मॉडिफाई हो जाएगा, और अगर हम यहाँ पर ऐड करना चाहते तो वो कॉलम लिखेंगे जो हमारे पास अभी तक यहाँ अवेलेबल नहीं है, जैसे कि एफ। तो आप देखेंगे सी की वैल्यू वही रहेगी और एक नया कॉलम एफ हमारा ऐड हो चुका है, ठीक है। तो जो आप ऐड करते हैं वैसे ही आप मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर वो आपके पास कॉलम या रो नंबर जो भी आपके पास पहले से अवेलेबल है तो उसको ये क्या कर देगा, मॉडिफाई, अदरवाइज ऐड कर देगा। अब हम क्या बात करें, यहाँ पर मॉडिफाई करना है या ऐड करना है रो को।
देखिए रो को ऐड करने के लिए हम लोग यहाँ यूज करेंगे loc को लेकर के बात करेंगे। एक और तरीका होता है at, लेकिन at में हम क्या कर सकते हैं, एक पर्टिकुलर रो के एक पर्टिकुलर कॉलम को हम मॉडिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने यही मेंशन किया, in pandas you typically use LOC to add rows to a data frame while, ठीक है, while at is a primarily used for accessing or modifying a single value at a specific row and columns. इसका मतलब ये हो गया कि अगर आपके पास कोई एक रो है और उस रो का कोई कॉलम है आपके पास, जैसे मुझे यहाँ पर इस कॉलम में कोई चेंजेस करना है तो मैं at को यूज कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ, add is not use for adding rows. तो at के थ्रू आप चेंजेस तो कर सकते हो, लेकिन मॉडिफाई यहाँ पर जो है, ऐड जो है वो आप नहीं कर सकते, मॉडिफाई आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी को हम लोग थोड़ा प्रैक्टिकली डिस्कस कर लेते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ कैसे आप इसमें एक नई रो को भी ऐड कर सकते हैं। तो आपका एग्जाम्पल वही है 1 2 3 4 5 6, जैसा अभी हम लोगों ने अपने यहाँ पर रो और कॉलम डाल रखे थे। मैं काम कर लेता हूँ दोस्तों, यहाँ पर ये दो ही रो या दो ही कॉलम रखता हूँ, बाकी सब हटा देता हूँ, ठीक है। इसको अगर हम प्रिंट करके देखेंगे तो अभी हमारे पास ए और बी दो कॉलम्स आ चुके हैं। अब मैं इसके अंदर रो नंबर थर्ड पे यानी कि 0 1 और 2 जो अपने पास आ गया है, अब यहाँ पर मैं एक और रो लेना चाह रहा हूँ, वो कैसे हम लोग यहाँ लेंगे। देखिए मैं क्या लिख रहा हूँ, loc ऑफ 4, सपोज जो भी आप लिखना चाहे। तो मैं यहाँ पर जाकर के क्या कर देता हूँ, सिंपल सा मैं जाके लिख देता हूँ, जैसे आपने df ले रहे हैं तो आप क्या लिख देंगे यहाँ पर df dot L O C, ठीक है, लोकेशन बता देंगे आप, और यहाँ पर आप बताएंगे रो नंबर। तो यहाँ पर मैं जाकर के लिखने वाला हूँ 3, ठीक है, और 3 के बाद मैं यहाँ पर जाकर के वो वैल्यू लिख दूंगा जो उस रो में आने वाली है। जैसे कि मैं लिखना चाह रहा था यहाँ पर सपोज कि 12 और मैं लिखना चाह रहा था 13, तो एक ए के अंदर ऐड हो जाएगा 12 और बी में ऐड हो जाएगा 13। अगर हम यहाँ पर जाकर के फिर से प्रिंट करेंगे अपने df को तो आप देखेंगे कि ये वाली रो आपके पास में ऐड हो चुकी है 12 और 13, ठीक है। इस तरीके से ऊपर वाले में नहीं है आपके पास, लेकिन यहाँ हम लोग उसको ऐड कर चुके हैं। I think दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी तरीके से जैसे हमने यहाँ इसमें ऐड किया है, हम लोग चाहते हैं एक और तरीके से ऐड करना, तो हम लोग यहाँ पर लेन को भी यूज कर सकते हैं। मैं क्या लिख दूंगा, df dot L O C, ठीक है, और loc के अंदर दोस्तों मैं यहाँ पास कर दूंगा कि जो लेन है किसकी, df की। df की लेन का मतलब है कि इसमें नंबर ऑफ रोज कितनी है ये बताता है, लेंथ बताता है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर जैसे 1 2 3 4 यानी कि 0 1 2 और 3, टोटल कितनी रो हो जाएगी अब अपने पास यहाँ तक 4 हो चुकी है। तो मैं ऐड कहाँ कर रहा हूँ, 4 पे कर रहा हूँ, ठीक है। 4 क्यों, क्योंकि 0 1 2 और 3 तो हो चुका है, तो 4, इसलिए मैं यहाँ पर ये मेंशन कर रहा हूँ। और यहाँ पर आप चाहें तो लिस्ट में कोई वैल्यूज डाल सकते हैं, जैसे 22 और 23। आप देखेंगे दोस्तों ये वाली रो भी इसके अंदर हो चुकी है।
इसी के साथ साथ अपने पास एक और था जो कि था at, तो at के थ्रू क्या करते हैं हम लोग, मॉडिफाई करते हैं। तो आप यहाँ पर at यूज कर सकते हैं, उसमें आप पहले रो और फिर अपना कॉलम बता करके वैल्यू को मॉडिफाई कर सकते हैं। क्या लिख देंगे, df dot at, ठीक है। और यहाँ पर आप बता सकते हैं कि मेरी रो नंबर कौन सी है, सपोज की टू, और उसका कॉलम नंबर क्या है दोस्तों, सपोज की बी, जिसकी वैल्यू मैं क्या करना चाह रहा हूँ, सपोज की 500, ठीक है। तो जो बी कॉलम है, ठीक है, उसके अंदर भी आपके पास जिसकी इंडेक्स नंबर जिसका टू है आपके पास, उसको ये मॉडिफाई कर देगा। हम लोग यहाँ देखते हैं एक बार। खैर, तो मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया, df dot at, और यहाँ पर हमको पास करना था, ठीक है, ब्रैकेट हम लोग जो यहाँ यूज कर रहे थे वो ये वाला ब्रैकेट आ जाएगा इस तरीके से, ठीक है। इसको मैं सेव करके रन करता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पर उसने क्या कर दिया है, 500 इसको कर दिया है, ठीक है। तो हमने इस तरीके से एक को हम लोग मॉडिफाई कर सकते हैं, लेकिन अगर एक से ज़्यादा आप इसमें ऐड करने की कोशिश करें तो फिर ये ऐड नहीं कर पाएगा, ठीक है। ये मैंने बता दिया मॉडिफाई कैसे करते हैं। इसी टाइप से दोस्तों आप यहाँ पर जो है वो मल्टीपल रो को भी ऐड अगर करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं, Adding multiple row. Multiple row के लिए हमारे पास यहाँ पर दो फंक्शन है, एक है यहाँ पर concat, यानी कि आप दो आ, कह सकते हैं डेटा फ्रेम को जोड़ना चाह रहे हैं concat कर सकते हैं, या फिर आप अंडरस्कोर अपेंड फंक्शन को भी यूज ले सकते हैं। अब इसके लिए क्या करूंगा, मैं एक और डेटा फ्रेम बना दूंगा जिसका डेटा दोस्तों मैं डीएफ में ऐड करने वाला हूं, कुछ इस एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। तो देखिए मेरे पास ये तो हम लोग इसमें ऐड करके देख ही चुके थे, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग इसको एक बार सेव करके देखते हैं। अभी हमारे पास एक डेटा है ए बी और उसकी इंडेक्स है जीरो वन टू। इसी तरीके से अब मैं यहाँ पर एक और मैं बनाना चाह रहा हूँ अपना एक डेटा फ्रेम, ठीक है। तो मैं सिंपल सा इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पेस्ट, और जो डेटा मैं यहाँ डाल रहा हूँ, ठीक है, वो मैं एक डिक्शनरी प्रोवाइड कर देता हूँ और डिक्शनरी में जाके लिख देता हूँ ए, और जिसकी वैल्यू आप जो भी लिखना चाहें, जैसे कि मैं लिख देता हूँ सपोज के फिफ्टी और सिक्सटी। इसी टाइप से दो मैं डाल देता हूँ सपोज डेटा और एक मैं कर देता हूँ बी, और बी की जो वैल्यू है दोस्तों वो मैं यहाँ कर देता हूँ सपोज की सपोज की सेवेंटी और एटी, ठीक है। और इसका नाम रख देता हूँ मैं यहाँ पर डी एफ जो था इसके साथ रख देता हूँ डी एफ टू। अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ डी एफ टू को, तो आप देखेंगे दोनों हम लोगों ने एक एक करके प्रिंट कर लिया है। ये हमारा डी एफ है और ये हमारा डी एफ टू है। अब डी एफ और डी एफ टू को अगर दोस्तों आपको यूज करना है, आप चाहते हैं इनको आपस में जोड़ना है, कॉन्केटिनेट करना है, तो फिर वो हम कैसे करेंगे? तो उसके लिए मैंने आपको कहा है दो फंक्शंस होते हैं, एक है आपके पास अपेंड और एक है आपके पास concat, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिएगा जरूर आपकी बुक के अंदर दोस्तों मेंशन हो सकता है कि केवल अपेंड लिखा हो, लेकिन यहाँ पर हमारा क्या चलेगा, अंडरस्कोर अपेंड चलेगा। इसके अंदर हम लोग यहाँ पास कर देंगे डी एफ टू, ठीक है। क्या लिखेंगे, डी एफ टू, और ये जो डी एफ टू है वो किस में आके ऐड हो जाएगा, डी एफ के अंदर। तो हम लोग क्या लिखेंगे दोस्तों, यहाँ पर जाकर के लिख देंगे D F equals to D F dot, ठीक है, और हमारे फंक्शन का नाम क्या है यहाँ पर, अंडरस्कोर अपेंड, इस तरीके से हम लिख देंगे।
ठीक है, अपेंड, और अपेंड के अंदर जाके हमको यहाँ पास करना है जो हम लोग लेना चाह रहे हैं, जैसे डी एफ टू, तो हमारा डी एफ टू आ जाएगा। और इसके साथ हम लोग लिख देंगे एक और word that is ignore underscore, ठीक है, क्या लिखते हैं हम लोग यहाँ, ignore underscore index equals to true, इस तरीके से हमको लिखना पड़ेगा। अगर दोस्तों हम लोग फिर से जाकर के देखें, ठीक है, मैं यहाँ जाकर के प्रिंट करता हूँ किसको, डी एफ को, तो ये क्या करेगा, जो पहले डी एफ था जिसमें तीन रिकॉर्ड थे और अभी एक और डी एफ टू बना दिया आपने जिसमें दो रिकॉर्ड हैं, तो दोनों मिलकर के डी एफ में आ गए हैं और डी एफ में हमारे पास हो गए कुल मिला के फाइव रिकॉर्ड्स। तो आप देखेंगे कि जो अभी हमने लास्ट डी एफ लिया उसमें हमारे पास फाइव रोज आ चुकी है, पहले ये तीन है और उसके बाद ये दो और आ चुके हैं, ठीक है, समझ में आ गया होगा। आप इसको ऐसे यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों अगर मैं आपसे कहूं तो हमारे पास एक और तरीका है, यहाँ पर बस हम एक फंक्शन यूज करने वाले हैं और वो फंक्शन का नाम हमारे पास क्या हो जाएगा, वो नाम है हमारे पास concat, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर concat कर सकते हैं, ठीक है, और concat के अंदर हम लोग यहाँ पी डी डॉट concat कर देंगे। तो सिंपल सा है, जाके लिख देता हूँ यहाँ पर पी डी। ये पी डी डॉट concat क्यों है, क्योंकि ये pandas का फंक्शन है, ठीक है। और इसमें हम पास कर देंगे अपने दोनों, यानी कि एक मैं बता रहा हूँ डी एफ के अंदर आपको क्या चाहिए, डी एफ टू, ठीक है। तो इस फंक्शन के अंदर लिख दूंगा मैं डी एफ के अंदर चाहिए डी एफ टू, इस तरीके से मेंशन कर दूंगा और इग्नोर इंडेक्स तो आपका रहेगा। और ये कंप्लीट डेटा आपका कहाँ आ रहा है दोस्तों, तो ये हमारा डेटा आ जाएगा डी एफ के अंदर, D F equals to P D. अगर हम फिर से देखें प्रिंट करके इसको सेव करके रन करेंगे तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर हमारा वैसे ही डेटा आ रहा है जैसा कि अभी हमारा यहाँ ऊपर भी अपेंड में भी आ रहा था, ठीक है। तो अपेंड की जगह आपको क्या लिखना है, अंडरस्कोर अपेंड, और यहाँ आपके पास फंक्शन का नाम क्या है, concat, ठीक है। ये I think आपको समझ में आ गया होगा कि हम यहाँ पर मल्टीपल रोज भी ले सकते हैं। अगर हमारे पास पहले से कोई डेटा फ्रेम है जिसमें मल्टीपल रोज पड़ी है वो लेना है तो वो ले सकते हो। अगर आप कॉलम्स लेना चाहते हैं, हालांकि इसमें हमने मल्टीपल कॉलम्स ले चुके थे, लेकिन अगर आप मल्टीपल कॉलम लेना चाहें तो हमारे पास में क्या था, loc हम देख चुके थे, at भी हम लोग देख चुके थे, ठीक है। अब देखिए अगर हमारे अगर हम लोग अब नेक्स्ट अगर बात करें तो हम यहाँ पर मॉडिफाई करना चाहते हैं एक सिंगल सेल, तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। कैसे, loc at के थ्रू। साथ साथ में हम लोग यहाँ iat और iloc को भी यूज कर सकते हैं। जैसे मैं एक काम करता हूँ दोस्तों, यहाँ से इन सभी को एक बार फिर से हटा देता हूँ, ठीक है। मेरे पास जो ओरिजिनल डेटा था मैं अब उसी को रखने वाला हूँ। सेव करते हैं, रन करते हैं, आप देखेंगे हमारा ए और बी का डेटा आ गया। मैं चाहता हूँ दोस्तों इस फाइव को फाइव हंड्रेड बना दूँ या थ्री को थ्री हंड्रेड बना दूँ, कुछ भी आप चेंज करना चाहें तो आपको बस उसका इंडेक्स पता होना चाहिए, ठीक है। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर चेंजेस करके देखते हैं। चार फंक्शंस हम लोग यहाँ दोस्तों यहाँ यूज करने वाले हैं। बेसिकली चार अलग अलग आपके पास एक्सेसर्स हैं।
एक होता है दोस्तों आपके पास यहाँ पर उसका नाम है loc, एक है at, एक है iloc और एक है iat। जैसे अगर मैं loc की बात करता हूँ तो हमारे पास इंडेक्स है जीरो वन टू, यहाँ पर है सपोज ए बी सी। अब अगर हम बात करें इंटरनली तो ये अपने आप में ये भी क्या है हमारे पास में न्यूमेरिक ही है, और ये भी आपके पास क्या न्यूमेरिक है, भले आपने इसका नाम ए बी सी ऐसा भी रखा हो। तो अगर आप चाहते हैं कॉलम का नाम जो आपने इंडेक्स या कॉलम में दे रखा है तो आप क्या लिखेंगे loc, और अगर आप न्यूमेरिक वैल्यू चाहते हैं तो आप क्या लिख देंगे यहाँ पर I L O C. Same to same जैसे loc में होता है आप at भी यूज कर सकते हैं, और जैसे iloc में होता है वैसे आप iat को भी यूज कर सकते हैं। एक एक करके देखते हैं दोस्तों। जैसे हम लोगों ने यहाँ पर जाकर के लिखा है, ठीक है, वो क्या है D F dot L O C, जिसमें हमने रो और कॉलम बता दिए और वैल्यू चेंज कर दी है। तो मैं यहाँ पे जाके क्या लिख देता हूँ, ठीक है, मैं जाके लिख देता हूँ यहाँ पर डी एफ डॉट, ठीक है, तो ये रहा हमारा D F dot L O C, और इसके अंदर आपको जाकर के बता देना रो जो भी है आपकी, ठीक है, और कॉलम आपका जो भी है, और उसकी वैल्यू आप क्या करना चाहते हैं। तो मैं इसकी वैल्यू कर देता हूँ सपोज, जैसे हमारे पास यहाँ पर है, मैं लिख देता हूँ सिक्स हंड्रेड, ठीक है, मैं इस तरीके से इसकी वैल्यू कर देता हूँ सिक्स हंड्रेड, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, जो रो नंबर जैसे ये आपके पास है zero then one then two, तो टू और उसका कॉलम कौन सा है बी। अगर हम इसके चेंज कर लेने के बाद में दोस्तों फिर से जाके क्या लिखेंगे प्रिंट ऑफ डी एफ। तो पहले मैं आपको पुराना डेटा दिखाऊंगा और उसके बाद नया डेटा। तो ये वाला हमारा जो डेटा है यहाँ पर, ठीक है, ये वाला डेटा है हमारा पुराना, और उसके बाद जो मैंने चेंज करके फिर दिखाया है तो ये क्या हो गया, जिसकी रो नंबर क्या है टू, रो नंबर टू का मतलब इसका इंडेक्स टू है और ये हमारा कॉलम है बी। तो आप इसकी वैल्यूज को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से जैसे आप यहाँ पर loc को यूज करें दोस्तों, आपके पास एक और तरीका है, आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं किसको, at को भी। at में जाकर के मैं सपोज इसको कर देता हूँ वन, ठीक है, और इसके अंदर कर देता हूँ सपोज फाइव हंड्रेड। मैं इसको कर देता हूँ सपोज कि आ, मैं, हाँ ठीक है, ठीक है, तो मैं इसको कर देता हूँ रो नंबर वन और इसका कॉलम में रख देता हूँ सपोज बी। इस तरीके से सेव करते रन करेंगे, आप देखेंगे इसको मैंने कर दिया फाइव हंड्रेड, जबकि ये था आपका अभी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। ये समझ में आ गया होगा आपको, आप at यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से जैसे आपने यहाँ पर यूज करा था loc को, आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, iloc और iat भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्योंकि आपका ए जो है वो है जीरो पे और वन है आपका यहाँ पर कॉलम नंबर बी, ठीक है, इसको भी मैं कर देता हूँ सपोज कि यहाँ पर वन, यानी कि ये भी आपका हो जाएगा बी। अब मैं इसके अंदर चेंज करना चाह रहा हूँ इंडेक्स नंबर जीरो पे जो आपके पास है फोर, मैं इसको कर देता हूँ फोर हंड्रेड, ठीक है। तो ये आप इंडेक्स जो बता रहे हैं, जो लोकेशन बता रहे हैं, वो इंटीजर लोकेशन है। और ऐसे ही दोस्तों मैं इसको कर देता हूँ सपोज कि जीरो और जीरो कर देता हूँ सपोज, यानी कि पहली वैल्यू जो वन लिखी है उसको मैं कर देता हूँ वन हंड्रेड, ठीक है। इसको सेव करके रन करेंगे, आप देखेंगे ये जीरो जीरो हो गया आपके पास में और ये आपके पास जीरो और वन हो चुका है।
ठीक है, तो ये आपके पास जीरो जीरो और ये रहा आपके पास जीरो वन, जो भी आप वैल्यू डालोगे वैसे आपके पास आ जाएगी। तो हम लोगों ने यहाँ पर ये देखा है कि हम लोग यहाँ पर loc भी यूज कर सकते हैं, iloc भी कर सकते हैं, at भी कर सकते हैं और iat को भी यूज कर सकते हैं। आपको समझ में आ गया होगा एक सिंगल सेल को आप कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं। इसी टाइप से हम बात करेंगे कि अगर हम किसी एक रो को डिलीट करना चाहें तो कैसे कर देंगे। ठीक है, तो हम लोग एक बार ये भी देख लेते हैं। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ दोस्तों, इन सभी को एक बार हटा देता हूँ। मैं यहाँ पर कुछ और डेटा ले लेता हूँ, जैसे वन टू थ्री था, सपोज फाइव सिक्स सेवन इतना डेटा ले लेता हूँ और यहाँ पर ऐसे ही कर देता हूँ। सपोज कि मैं करता हूँ eleven twelve thirteen fourteen fifteen ऐसे ही। ठीक है, तो मैं इसको वापस करेक्ट कर देता हूँ। इलेवन है, ट्वेल्व है, थर्टीन है, फोर्टीन है, फिफ्टीन है, सिक्सटीन है और सेवनटीन है। ठीक है, तो हम लोग इसको एक बार सेव करके रन करके देखते हैं क्या इसका आउटपुट आता है। इंडेक्सेस में शायद कुछ इश्यूज हुआ होगा, तो वन टू थ्री फोर नहीं डाला है। सपोज मैं इसको फोर करके इक्वल लेंथ कर देता हूँ दोनों की। सेव करके रन करेंगे दोस्तों, one two three four five six seven, इसमें इलेवन ट्वेल्व थर्टीन ऐसे। अब मैं सपोज दोस्तों इस वाली रो को डिलीट करना चाहता हूँ, रो नंबर फोर जिसका इंडेक्स नंबर क्या है, फोर है। तो अब हमारे पास क्या है कि यहाँ पर एक मेथड है, हम लोग यहाँ यूज कर सकते हैं ड्रॉप को। किसको करते हैं, ड्रॉप को। तो अगर आप चाहते हैं एक सिंगल कॉलम को डिलीट करना, वो कैसे करेंगे, सिंगल रो को करना वो कैसे करेंगे। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कैसे हम यूज डिलीट कर सकते हैं अपने एक कॉलम को। तो कॉलम को डिलीट करने के लिए आपको क्या लिखना होता है, डेल स्टेटमेंट है। ठीक है, आपको क्या यूज करना है दोस्तों, डेल स्टेटमेंट। आप जाएंगे, आप लिख देंगे del D F of A. ठीक है, तो मैं यहाँ जाता हूँ और जाकर के लिख देता हूँ यहाँ पर डेल। ठीक है, तो हमने क्या लिख दिया, डेल। डेल के बाद हम लोग जाके क्या लिख देंगे, डी एफ। डी एफ के अंदर क्या लिख देंगे, हमारा जो भी कॉलम जिसको हम डिलीट करना चाहते हैं, चाहे वो ए हो चाहे बी हो। और फिर उसके बाद हम अगर हम लोग फिर से डी एफ करके देखेंगे तो दोस्तों हमारा जो कॉलम था वो डिलीट हो चुका है बी। अगर हम बी की जगह यहाँ जाके क्या लिख देंगे, ए, तो आप देखेंगे क्या डिलीट हो जाएगा इस बार, ए डिलीट हो जाएगा, बी हमारा रह जाएगा। ठीक है, समझ में आ ही गया होगा। तो अगर आप चाहते हैं किसी एक कॉलम को डिलीट करना तो आप ऐसे कर सकते हैं, और अगर आप एक रो को डिलीट करना चाहें तो फिर आप यहाँ पर क्या यूज करेंगे, एक फंक्शन है हमारे पास जिसका नाम क्या है, ड्रॉप। इसमें हम इंडेक्स यानी कि एक वैल्यू बताना चाहते हैं या सीक्वेंस ऑफ इंडेक्सेस बता सकते हैं, जैसे कि फाइव सिक्स नाइन टेन ऐसी वैल्यू भी पास कर सकते हैं। जैसे अगर आप देखें तो हमने लिखा है ड्रॉप ऑफ वन, इसका मतलब है जो रो नंबर वन है, ठीक है, नहीं रिकॉर्ड नंबर जिसका वन है, जिसका इंडेक्स वन है वो डिलीट हो जाए, और जिसमें हमने लिखा वन और टू, इसका मतलब दो आपके पास में रोज डिलीट हो जाएंगी। तो आप क्या लिख देंगे यहाँ पर जाकर के D F equals to D F dot drop, और इसमें अगर आप लिखते हैं वन तो आप इसको एक बार देखें, सेव करके रन करता हूँ दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास क्या आ रहा है, जीरो, और जीरो के बाद सीधा क्या आ रहा है, टू आ रहा है। ठीक है, जबकि हमारे पास यहाँ पर ये रो थी लेकिन अभी ये रो गायब हो चुकी है, क्यों, हमने इसको ड्रॉप कर दिया, डिलीट कर दिया है। ठीक है, इसी टाइप से अगर आपको लगता है एक से ज़्यादा अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। क्या करना होगा, इसके लिए हम यहाँ पर जाकर के एक लिस्ट पास कर देंगे। सपोज कि दोस्तों मुझे यहाँ पर रो नंबर टू फिर उसके बाद फोर और या फाइव या सिक्स को मुझे डिलीट करना है, ठीक है। सेव करता हूँ, रन करता हूँ इसको एक बार फिर से कोड को, तो आप देखेंगे इस बार हमारे पास जीरो वन थ्री और फोर ही बची है, जबकि इसमें टू डिलीट हो चुकी है और फाइव सिक्स भी हमारी डिलीट हो चुकी है, क्योंकि हमने यहाँ पर ये स्टेटमेंट लिखा है टू फाइव और सिक्स को डिलीट कर देना है, ठीक है। आई होप दोस्तों ये आपको समझ में आ चुका होगा। ऐसे ही नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये कोड लिखा हुआ है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अब अगर हम लोग चाहें इसमें कोई कंडीशंस के हिसाब से डिलीट करना तो दोस्तों हम लोग वो भी कर सकते हैं। कैसे? तो हम लोग यहाँ जाके लिख देंगे यहाँ पर डी एफ इक्वल्स टू, ठीक है, जिसको आपको डिलीट करना है। अब देखिए इसमें क्या डिलीट करना चाहते हैं हम, तो हम चाहते हैं इसमें कंडीशन लिखी है मैंने कि जो हमारे डी एफ है, अब देखिए D F of B, D F of B मतलब हमारा ये आ गया, इसके अंदर हमारी वो वैल्यू जो is greater than equals to ten है, बस वो आपके पास रहे। तो दोस्तों ये आपको क्या देगा, फॉल्स देगा, बाकी ये ये सारे आपको क्या देगा, ट्रू देगा। तो ये जो आपने लाइन लिखी है ये वाली इतनी, ये आपको क्या देता है, या तो ट्रू या फॉल्स। अब जब आपने इस ट्रू या फॉल्स को लिखा इस df के अंदर, इसका मतलब है कि वो वैल्यू हमको देनी है जो df में क्या आ रही है आपके पास में, ट्रू आ रही है। तो जो ट्रू आ रही है मतलब ये क्या कर देगा, ऑटोमेटिकली इस फाइव को यहाँ से डिलीट कर देगा, फिफ्टीन, टेन, एटीन और ट्वेंटी टू ही दिखाएगा इस एग्जाम्पल के हिसाब से। तो आप कंडीशंस के हिसाब से भी अगर डिलीट करना चाहें तो आप कर सकते हैं। क्या लिखा है मैंने, D F equals to D F, ठीक है, D F equals to D F, और इसके अंदर मुझे वो ट्रू या फॉल्स बताना। तो मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पर, जो ये हमारा डी एफ है और डी एफ का भी कौन सा कॉलम, सपोज की बी, ठीक है, और इसमें भी हमने क्या लिखना है यहाँ पर कि ये जो हमारे पास condition is greater than equals to. अब इसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें दोस्तों, तो मैं लेना चाह रहा हूँ सपोज फोर्टीन से, इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू अगर फोर्टीन है तो ये आपको क्या दिखाएगा यहाँ पर ट्रू, ठीक है, ये आपको क्या दिखाएगा ट्रू, और इसमें जो जाएगा ट्रू वो आपका डेटा इसमें रहने वाला है, ठीक है। इसका मतलब है इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन यहाँ से डिलीट हो जाएंगे। ये आई थिंक दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। अगर मैं इस कोड को सेव करके रन करता हूँ तो आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर क्या है, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन है, ठीक है। उससे पहले का डेटा चला गया। क्यों चला गया? क्योंकि कंडीशंस के हिसाब से ये क्या हो रही है आपके पास, फॉल्स हो रही है। तो ये जो आपका स्टेटमेंट है ये आपको देता है ट्रू या फॉल्स। मैंने लिखा D F equals to D F of true, ठीक है। तो जो जो ट्रू है वो रह जाएंगी और जो बच गए फॉल्स है वो सारे आपके ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएंगे। तो आप अकॉर्डिंग टू कंडीशंस भी अगर चाहें तो आप अपनी रोज को अपने कॉलम के हिसाब से आप इसको डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। तो मैंने आपको अभी तीनों चीज़ें बता दी है कि अगर आप चाहें तो एक कॉलम को डिलीट कर सकते हैं, किसको, डेल को यूज़ करके। आप ड्रॉप मेथड को यूज़ कर सकते हैं एक या एक से ज़्यादा रो नंबर बता करके, और आप यहाँ पर कंडीशंस के हिसाब से भी डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो दोस्तों हमारे पास आता है रीनेम। अगर हमने अपना कोई कॉलम बना रखा है जिसका नाम ए और बी दे रखा है, हम चाहे तो उसको चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के लिए हमारे पास एक तो हम सिंपल सा कॉलम्स लिख सकते हैं, जैसे D F dot columns equals to alpha beta.
और आप चाहें तो यहाँ एक फंक्शन यूज कर सकते हैं दैट इज रीनेम। तो हम दोनों देख लेते हैं। पहले मैं आपको यहाँ पर क्या करता हूँ कि इन सभी को एक बार फिर से हटा देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर एक बार इसको हटा देता हूँ और हटा देने के बाद इसके बीच में मैं कुछ काम करता हूँ। तो अभी मेरा पूरा डेटा आएगा। अब मैं ए और बी की जगह सपोज की चाहता हूँ लिखा आ जाए मार्च अप्रैल, तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा, डी एफ डॉट कॉलम, ठीक है। इस तरीके से क्या लिखा है मैंने, डी एफ डॉट कॉलम्स, ठीक है, कॉलम्स इक्वल्स टू, और इसके अंदर हम पास कर देंगे जो भी हमारी स्ट्रिंग है। जैसे मैं लिखना चाह रहा था यहाँ पर मार्च और दूसरा क्या लेना चाह रहा था अप्रैल, ठीक है। तो मैंने इस तरीके से लिख दिया, दो कॉलम हो गए। अब ए की जगह क्या लिखा आएगा मार्च, और बी की जगह क्या लिखा आ जाएगा अप्रैल। सिंपल सा है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं ए की जगह मार्च और बी की जगह अप्रैल लिखा आ चुका है, ठीक है। इसी तरीके से जैसे अभी हमने इसको करा, अब हमारे पास एक और तरीका, अगर मैं वापस रन करूंगा अभी सेम आएगा वैसे ही ए और बी की, ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पर क्या कर दिया है, कमेंट बना दिया है। लेकिन एक और तरीका है आपके पास, वो क्या है हमारे पास है दोस्तों, वो है रीनेम। हम रीनेम फंक्शन को यूज कर सकते हैं। तो मैं लिखता हूँ डी एफ इक्वल्स टू, क्या लिख दूंगा, D F equals to D F dot rename, और इसके अंदर जाकर के मैं पास कर सकता हूँ अपने कॉलम्स। तो मैं लिख दूंगा कॉलम्स, ठीक है। और कॉलम्स जो है ये हम लोग पास कर देंगे एक डिक्शनरी में। जैसे जो हमारा ए है उस ए की जगह हम लोग यहाँ क्या लिखना चाह रहे हैं, तो मैं लिख देता हूँ सपोज की मई, ठीक है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर मई, और इसी टाइप से मैं दूसरा लिख देता हूँ बी। बी की जगह हम लोग क्या लिखना चाह रहे हैं, मई के बाद सपोज जून, मैं इस तरीके से लिखना चाह रहा हूँ। सेव करें, रन करें, आप देखेंगे हमारे पास क्या आ गया, मई और जून आ चुका है, ठीक है, ए और बी की जगह। सिंपल सा आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी काम को करने का हमारे पास एक और तरीका होता है, मैं इसको फिर से कमेंट कर देता हूँ। देखिए अभी आपने क्या करा, D F equals to D F dot rename, आप डायरेक्ट भी कर सकते थे बिना डी एफ के, बट इसके लिए फिर आपको यहाँ पर जाकर के लिखना पड़ जाएगा in place equals to true. क्या लिख देंगे आप, in place equals to true. इस तरीके से आपको लिखना है। सेव करें, रन करेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास क्या आ रहा है, मई और जून आ रहा है, ठीक है। मतलब नया डेटा जो आपने यहाँ डाला है वो अब आपका आना शुरू हो गया। तो आपके ऊपर है, आप यहाँ पर कॉलम्स यूज करें, आपके ऊपर आप यहाँ रीनेम यूज करें। अगर रीनेम कर रहे हैं तो आपके पास एक तरीका है D F equals to D F कर सकते हैं, एक तरीका डायरेक्ट लिख सकते हैं, लेकिन उसके लास्ट में आपने क्या देखा होगा, in place equals to true, ठीक है। तो ये भी आपको समझ में आएगा कि कैसे हम लोग यहाँ पर रीनेम कर सकते हैं। ऐड कैसे कर सकते हैं रो और कॉलम को बता चुका हूँ, ठीक है। मल्टीपल रो को आप लेना चाहते हैं, मल्टीपल कॉलम लेना चाह रहे हैं। डिलीट मैं आपको बता चुका हूँ, डेल और आप ड्रॉप को यूज कर सकते हैं। रीनेम भी मैं आपको यहाँ भी बता चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास सही था रीनेम के लिए, ठीक है। अगर आप रीनेम करना चाह रहे हैं कॉलम को, तो भी हमने यहाँ देखा है कॉलम, जिसमें रीनेम या कॉलम यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो रीनेम करना है रोज को, तो आपके पास यहाँ पर क्या है, एक तो हम लोग यूज कर सकते हैं इंडेक्स, या दूसरा हमारे पास क्या है, रीनेम।
रीनेम में अभी हमने यहाँ क्या लिखा था, कॉलम्स। जब कॉलम्स को कर रहे हैं, यहाँ पर किसको कर रहे हैं हम लोग, इंडेक्स को। तो हम लोग यहाँ पर क्या कर लेते हैं दोस्तों, इन्हीं को फिर से एक बार डिलीट कर देते हैं। अब मेरे पास यहाँ जो ये कॉलम्स है, ठीक है, मैं एक बार इसको हटा देता हूँ। आप देखेंगे कॉलम्स जो है वो तो है ए और बी, और रो क्या है zero one two three four five six. अगर मैं सपोज इनको ए बी सी या कुछ और करना चाहता हूँ तो वो भी हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं वो भी करके देख लेता हूँ। क्या करना होगा दोस्तों, तो मैं इसको एक बार करता हूँ बंद, मैं यहाँ आ जाता हूँ और यहाँ आ जाने के बाद हमको क्या लिखना है, या तो मैं लिख दूँ डी एफ डॉट इंडेक्स, ठीक है, इंडेक्स इक्वल्स टू, और इसके अंदर हम पास कर सकते हैं जो भी हमारे हैं। जैसे कि मैं यहाँ लिखना चाह रहा था लाइक संडे, ठीक है, मैं लिखना चाह रहा था मंडे, मैं लिखना चाह रहा था ट्यूसडे, ठीक है, इसी टाइप से ट्यूसडे के बाद लिख देता हूँ वेडनेसडे, फिर मैं लिखना चाह रहा थर्सडे, ठीक है, इसी टाइप से मैं लिखना चाह रहा था फ्राइडे, और मैं लिखना चाह रहा था एस ए टी यानी कि सैटरडे। तो हमारे जो डेटा है वो कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और इसमें one two three four five six seven हमारा कंप्लीट ही हो चुका है। मैं दोस्तों अगर इसको जाकर के फिर से क्या लिख देता हूँ, प्रिंट ऑफ डी एफ। आप सेव करें, रन करेंगे, आप देखेंगे ये जो अभी आपके पास जीरो वन टू थ्री लिखा आ रहा था, इसके जगह क्या लिखा आ गया आपके पास संडे मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, इस तरीके से। तो एक तो तरीका हो गया आप इंडेक्स बता सकते हो, दूसरा मैंने आपको क्या कहा, आप यहाँ पर क्या बता सकते हैं, रीनेम भी बता सकते हैं। तो रीनेम के लिए आप सिंपल है, अगर आपने कोई वैल्यू लिख रखी है पहले से तो आप उसको भी यहाँ पर चाहे तो चेंज कर सकते हैं। जो भी आपका इंडेक्स है आप बताएं ए बी या सी की जगह आपको क्या चेंज करना है, आप उसको भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। तो रीनेमिंग भी दोस्तों आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल है जो मैं आपको अभी यहाँ पर बताया था, तो इसको आप चाहे तो एक बार देखें, खुद भी प्रैक्टिकल करें। यही सारी चीज़ें मैं आपको भी बता चुका हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों ऑलमोस्ट हमने सारी बातें कर ली है, कंप्लीट हमारा चैप्टर खत्म हो गया है, सारे टॉपिक्स को हम लोग प्रैक्टिकली डिस्कस कर चुके हैं। अब आपकी तरफ से दोस्तों मुझे चाहिए कुछ इनपुट, आपको सारी चीज़ें समझ में आई है। कमेंट सेक्शन में दोस्तों बस आपके कमेंट्स का मैं वेट करता हूँ, क्योंकि बहुत बार दोस्तों मुझे मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है। मैं जो वीडियोस बना रहा हूँ आप देखें भले मेरे चैनल पे सब्सक्राइबर कितने हैं, कमेंट्स कितने आ रहे हैं, या दूसरा जो भी आप चाहे एनालिसिस कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों मेरी जो मेहनत है उसका मुझे वापस रिजल्ट चाहिए, और मैं जो मेहनत कर रहा हूँ उसका रिजल्ट आपका भी बहुत इंप्रूव होना चाहिए। तो आप एक बार इसको देखें, अच्छे से वीडियोस देखें, आपको समझ में आएगा, प्रैक्टिकली आप करके देखिए। जैसे जैसे दोस्तों आप प्रैक्टिकली चीज़ें देखेंगे, वीडियोस को देखेंगे, समझेंगे, हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपका रिजल्ट बहुत से बहुत अच्छा आने वाला है। तो मिलते हैं दोस्तों हम लोग अपने अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए चैप्टर के साथ। तब तक आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.